कि आई आपको सीदे लिए चलते हैं सुश्मा स्वराज कि शुद्धान्जली सभा में इस वक्त प्रधानमंतुरी नरेंद्र मोदी बोल रहे हैं कि कर रहे हैं शायद तो ठीक हमारा शो तो निकल गया वे मुर्दू थी वो नम्र थी वो ममता से भरी थी सब था लेकिन कभी कभी उनकी जबान में पक्का हर्यानवी टच भी रहता था हर्यानवी टच के साथ बात को फटाख से कहना और उसमें टच से मस न होना बीतर से कन्विक्शन की रुप में प्रगठ होता था यह उनकी एक विश्यस्ता थी और यह सारवजनिक जीवन में बहुत कम होता है गुड़ी गुड़ी बात करने वाले लोग बहुत मिल जाते हैं लेकिन जब जरुरत पड़े तो कठोरता पूरवक्त चीज को रखना और तब मेरे लिए कौन क्या सोचेगा उसकी चिंता करने के बजाएं इस समय अगर गलत निर्णे हो गया तो नुक्सान होगा मुझे इस गलत निर्णे से बचाना चाहिए पार्टी को बचाना चाहिए साथियों को बचाना चाहिए परिस्तित्य को समालना चाहिए इस जिम्मेवारी को निभाने के लिए कभी हर्यानवी भासा का भरपूर उप्यों करना पड़े तो कभी संकोच नहीं करती थी बीवितेताओं से भरा व्यक्तित्व था जिम्मेवारियों को निभाने के लिए अपने आपको कसना अपने आपको हमेशा एक कायर करता के रूप में समर्बित भाव से कायर करता रहना एक उत्तम कारकरता के रूप में एक स्रिष्ट साथी के रूप में बहुत कुछ दे करके गई है बहुत कुछ छोड़ करके गई है सुस्माजिन नहीं है विरासत और अमानत हमें दे के गई है उस विरासत और अमानत को कभी कभी जरूरत पड़े तो सजाना पर बता है और वही सुस्माजिन को सची सद्धान्जली होगी सुस्माजी की जो ताकत थी उसकी कुछ जलग मैंने उस बेटी को बहुत आशिरवात देता हूं इस परिवार के दूख में हम सब उनके साथ है आदर पुर्वक नमन करते हुए उनको सद्धान्जी देते हुए हम उन आदर शो पर चलने का प्रयास करें यही शक्ति प्रभू हमें दे धन्यवाद प्रधान्वंत्य अपने तरीके से सुष्मा स्वराज को याद करते हुए हर कोई चो उनकी शक्सियत को जानता है इस बात का सम्मान करेगा कि प्रधान्वंत्य ने यह कहा कि सुष्मा स्वराज इस बात की चिंता नहीं करती थी कि उनकी बातों को कोई अच्छे से देखेगा या बुरे से देखेगा या हमेशा उन्हें गुटी-गुटी बने रहने की जरूरत है मन की बात कहती थी, स्पश्टा से कहती थी, हर्याना का एक स्पश्ट था उनकी आवाज में और यही हरेक के दिल में बस्ता था एक टेक्रिक आच्छी आच्छी आच्छी